आज हम बनाएंगे एकदम परफेक्ट सही माप के साथ suji ka halwa. अष्टमी और नवमी में आप पूजा के प्रसाद के लिए इसको बना सकते हैं, बहुत ही अमेजिंग लगता है। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। राधे राधे दोस्तों। तो एक कप मैंने यहाँ घी ले लिया है, उसमें से एक चम्मच घी हम कढ़ाई में डालेंगे। तो आप इसी माप के साथ आप हलवा बनाओगे ना तो आपका भी हलवा एकदम परफेक्ट बनेगा। तो काजू, पिस्ता, बादाम को हम पहले रोस्ट कर लेंगे और किशमिश को हम बाद में रोस्ट करेंगे, क्योंकि किशमिश जल्दी पक जाती है ना तो वो जल जाएगी। तो इसको एक मिनट या दो मिनट के लिए इनको लो फ्लेम पे रोस्ट करना है, इस तरीके से भून लेना है। तो इनका फ्लेवर बहुत ही ज़बरदस्त आता है हलवे में, तो आप ज़रूर डालना। तो ये लगभग भुन गए हैं तो इनको हम निकाल लेते हैं। तो गाइस, bhandare wala halwa होता है ना, जैसे अष्टमी और नवमी पे भंडारे में मिलता है, उसी टाइप का ये हलवा बन के रेडी होगा। आप एक बार ट्राई ज़रूर करना रेसिपी को। तो अभी मैंने किशमिश भी डाल दी। किशमिश बहुत जल्दी पक जाते हैं तो इनको तुरंत हम भुनेंगे, एक सेकंड दो सेकंड भुनेंगे और उसके बाद इसको निकाल लेंगे। तो ये भुन के रेडी हो गई है तो इनको भी हम निकाल लेते हैं साइड में। तो मैंने यहाँ पर दो चम्मच घी इसी कढ़ाई में और डाल दिया है और मैंने यहाँ पे एक कप सूजी ली जब पतली वाली। अगर आपके पास पतली वाली सूजी ना हो तो आप एक बार मिक्सी में चला सकते हो। तो किसी भी कप से आप इसमें एक कप सूजी डाल लेना, एक कप से थोड़ा कम मैंने घी लिया है। तो इसी के साथ आप बनाओगे ना तो बहुत ही अच्छा आपका हलवा बन के रेडी होगा। तो इसको हम भुनते जाएंगे, भुनते जाएंगे और इसको अच्छे से भुनेंगे। इसको जब तक हल्का इस पर ब्राउन कलर यानी कि रेड, हल्का सा रेड कलर ना आ जाए तब तक इसको भुनते रहना है।
आप सूजी को जितना ज़्यादा भुनेंगे ना उतना अच्छा टेस्ट आएगा। इसमें ज़्यादा भुनने का मतलब ये नहीं कि आप बिल्कुल ही इसको रेड कर दीजिए, नहीं, हल्का ब्राउन। तो अभी हम डाल देते हैं तीन कप पानी और तीन कप पानी, एक कप सूजी ली है तो तीन कप पानी डालना है और एक कप चीनी। तो इसको हम मेल्ट होने तक पकाएंगे, इसको मैं कोई बॉईल नहीं आने देना है। और इसमें डाल दिया है मैंने केसर पीस के रखी थी, केसर वाला पानी डाल दिया है। तो इसको अच्छे से चलाते जाएंगे और चीनी मेल्ट होने तक और पानी बस गर्म हो जाए इतना ही हमको रखना है। तो अभी इसको साइड कर देते हैं और हलवे को भी थोड़ा सा चला लेते हैं और इसमें पानी वाला मिक्सचर था वो डालते जाएंगे। चाशनी नहीं बनानी है, सिर्फ पानी मिलाना है। इसको हम ऐसे मिलाते जाएंगे और आप ये सोचोगे कितना पानी है, तो देख रहे हो ना गाइस, पूरा ऑब्जर्व कर लेगी सूजी, क्योंकि सूजी फूलती है। तो इस तरीके से हम पानी को डालते जाएंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे। कप सूजी के लिए तीन कप पानी तो ज़रूरी डालना और थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं, सूजी सारा पानी पी लेती है, उसको बहुत प्यास लगती है। तो अभी ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर देंगे इसमें और इनको भी मिक्स कर देंगे अच्छे से। अभी इसको चलाते रहना है और यहाँ पे हम डालेंगे एक चम्मच घी। इसका फ्लेवर बहुत ही गज़ब आता है, आप एक बार इस तरीके से बना के देखिएगा, आपको हलवा आप डेली बनाएंगे, सोचेंगे आप बहुत अच्छा लगा है तो आज भी बनाते हैं। तो इसको चलाते जाएंगे, लगभग हमारा हलवा ये रेडी होने वाला है।
तो इसको और चलाएंगे और एक चम्मच घी मैं यहाँ पे और ऐड कर रही हूँ। तो मैंने पूरा यहाँ पे एक कप से यानी कि पौना कप मैंने यहाँ पे घी लिया था, तो पूरा घी यूज़ हो गया है। तो अभी हो गया रेडी। अब इसको हम गैस को बंद कर देते हैं और इसको हम करेंगे सर्व। तो गाइस देखिए कितना प्यारा कलर आया है, कितना यम्मी दिख रहा है। तो एकदम लग रहा है ना भंडारे स्टाइल suji ka halwa. तो देखिए मैंने आपको निकाल के ही बताया, एकदम परफेक्ट बना है। और बहुत ही इसी माप के साथ आप बनाओगे ना तो आपका भी हलवा एकदम परफेक्ट बनेगा और बहुत ही अमेजिंग बनेगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। तो एक बार इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना। अभी मैं आपको देखो चम्मच से लेके दिखाती हूँ।
तो देख रहे हो ना कट करने पे कितना सॉफ्ट और कितना अमेजिंग, कितना टेम्पटिंग दिख रहा है। तो बस हमारा हलवा है रेडी। आप इसको सर्व कीजिए तो सभी आपकी तारीफ़ करेंगे। Thank you for watching, bye bye, like share and subscribe. Radhe Radhe friends.